Hey guys, welcome back to super fast English academy. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर वोकैब का जो सीरीज चल रही है उसमें चौथे नंबर की वीडियो है। इसे आप ध्यान से पढ़िएगा। सारी वोकैब की videos का प्लेलिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उसको भी लगातार देखते रहिएगा। आपका एग्जाम किसी का भी हो, AIRFORCE, NAVY, SSC, किसी का भी हो, आप सभी एग्जाम में वोकैब आता है, इसलिए सभी के लिए ये ज़रूरी है और Trick based है। अगर आप सीरियस हैं अपने पेपर को क्वालिफाई करने के लिए तो मुझे लगता है ये बेहतर आपके हेल्प करेगा। तो चलें वीडियो को शुरुआत करते हैं। हाँ, और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, आपसे ये निवेदन है। अब देखिएगा आपके सामने, और मैं पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा, फालतू की कोई भी बातचीत इस वीडियो के अंदर नहीं होने वाली है। आपसे पूछा जाएगा, ये देखिएगा, ये लिख रहा है पेरिलस। पेरिलस का मतलब होता है खतरनाक। अब इसे आप याद कैसे करेंगे, एकदम शानदार, बहुत इजी Trick है। पेरिलस ऐसा ऐसे लिख रहा है, ऐसा लग रहा है मानो ये पैरालिसिस लिख रहा हो। क्या लिख रहा हो? पेरिलस मतलब पैरालिसिस। अब पैरालिसिस जो एक प्रॉब्लम, बीमारी होती है, ठीक है, आपको पता ना लकवा मार जाता है, तो पैरालिसिस जो होता है वो कैसा होता है बताओ? डेंजरस, एकदम खतरनाक, रिस्की। तो याद हो जाएगा। तो इसका मीनिंग क्या होता है बताओ? डेंजरस, रिस्की, याद हो जाएगा। तो इसे आप कभी भी नहीं बोलेंगे, पेरिलस पढ़ेंगे तो आपको पैरालिसिस याद आ जाएगा। इसका उल्टा हो जाएगा काम एंड इजी, ये इसका उल्टा हो जाएगा। चलिएगा, याद हो जाएगा, मुझे पूरा भरोसा है। अब सोलह नंबर का जो पूछा है वो है इम्प्लाई। इम्प्लाई को आप कैसे करेंगे? ये देखो, इम्प्लाई का मतलब होता है संकेत देना, इंडिकेट करना, हिंट देना, किसी को बता देना। तो इम्प्लाई आप इसे ऐसे देखिएगा जैसे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये इम्प्लाई लिख रहा है ना। अब मैं इसे एक बार दोबारा लिख के आपको बताता हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना रहे। ये देखो ऐसे लिख रहा है, ये आई लिख रहा है, I am play. क्या लिख रहा है? I am play. वो कह रहा है, एक लड़का है, वो कह रहा है I am play मतलब मैं खेलूंगा। ऐसे समझो ये लिख रहा है, इसका मतलब है I am play, मैं खेलूंगा। इसका मतलब है कि वो इंडिकेट कर रहा है, वो हिंट दे रहा है, वो संकेत दे रहा है कि भाई मैं खेलूंगा। तो याद हो जाएगा, इम्प्लाई का मतलब संकेत देना और पेरिलस का मतलब खतरनाक होता है, डेंजरस, रिस्की होता है। ठीक है, तो इंडिकेट और हिंट आप इसे कभी भी नहीं बोल सकते। मतलब are you implying that I am wrong, क्या आप ये संकेत दे रहे हो कि मैं गलत हूँ? तो इम्प्लाइंग, इज दैट क्लियर? इसका उल्टा हो जाएगा डिफाइन एंड एक्सप्रेस। ये देखिए एकदम मज़ेदार है, पूरा वोकैब मैं करवा दूंगा, बस आपका सपोर्ट मिलता रहना चाहिए। ये लिख रहा है, ये क्या लिख रहा है बताओ? ये लिख रहा है वेन। अब इसे याद कैसे करेंगे? She is too vain to wear glasses. ये वेन का मतलब होता है घमंड, यानी एरोगेंट, इगोइस्टिक, ठीक है, घमंड होता है। अब याद कैसे करेंगे? ये लिख रहा है वेन, ठीक है। अब मैं ऐसे ऐसा करता हूँ, ये वैन है ना, अब आपने वैन गाड़ी देखी होगी ना, अरे van car, Tata Sumo, Scorpio, van होती है। अब जायज़ है कि वैन वो लेकर के आ गया। अब ऐसे तुलना कर सोचिएगा कि वो बाहर कहीं नहीं ले जा रहा है, कोई भी मतलब ये है कि कोई भी कहीं ये नहीं कि कहीं से दो रुपया कमाएं जाएं और मार्केट में ना पब्लिक को इधर से उधर करें, तो कुछ नहीं करना, बस गाड़ी को ले आया, घर पे, घर पे ही रखता है। अगर किसी को हेल्प चाहिए कि भाई आपकी वैन ले जानी है तो वो बिल्कुल मना कर देता है कि हम नहीं आपको दे रहे, ये सिर्फ हमारे बच्चों के लिए खेलने का एक खिलौना है। तो गाँव वाले क्या सोचेंगे, इसको घमंड हो गया। तो वैन ऐसे समझो वैन लेके आया था, उसको घमंड हो गया था, मतलब अगर कोई बीमार भी है इमरजेंसी में भी वो अपनी वैन को नहीं देता है, ऐसे होंगे आपके, तो याद हो जाएगा। ये होता है एरोगेंट है, ठीक है, और ईगोस्टिक है। और उल्टा हो जाएगा हम्बल और शाई, एस एच वाई, शाई पढ़ते हैं इसे। ओहो, ये भी देखो कितनी मज़ेदार है। ये है बोनाफाइड। अच्छा, बोनाफाइड का मतलब होता है प्रमाणिक या वास्तविक, यानी कि genuine, actual, real, real, real भी बोल सकता हूँ मैं इसे, क्या बोल सकता हूँ, रियल भी बोल सकता हूँ, तो रियल भी होता है। तो बोनाफाइड। अब ऐसे आप देखो, आप इसे ऐसे देखो, ये लिख रहा है बोना, अगर कोई बोना है तो सच में वो रियल में बोना होगा ना। अब आप न तो उसे लंबा कर सकते हैं, न और उसे छोटा कर सकते हैं, न मोटा कर सकते। उसने बोल रखा है पहले ही, उसने स्टार्टिंग में ही बोल दिया वो कोई बौना है, तो बौना तो जैसा होगा वैसा ही रहेगा, तभी तो उससे लोग बौना बोलते हैं। तो बोनाफाइड क्या है, बोनाफाइड, यानी कि अब आप समझ जाएंगे, हल्का हल्का याद रहेगा आपको कि बौना था वो तो जेन्युइन है, वो तो एक्चुअल है, वो तो रियल है, जैसा है वैसा ही रहेगा। तो आप इसे आ-, आसानी से याद कर जाएंगे। तो अ बोनाफाइड रीज़न मतलब एक वास्तविक रीज़न, एक प्रमाणिक रीज़न। उल्टा हो जाएगा फेक, अनरियलिस्टिक, जो रियल ना हो। उन्नीस माह है और ये आप कैसे याद रखेंगे, ये देखो ये लिख रहा है मेंडरिंग, क्या, क्या लिख रहा है, मेंडरिंग। अच्छा, अ, जो ये लिख रहा है ना, सॉरी मींडरिंग, तो मींडरिंग को आप कैसे पढ़ेंगे, ऐसे लिखो मेंडरिंग। अब ये लिख रहा है मेंडरिंग, अब आप ऐसा करिएगा, ये जो लिख रहा है उसे आप लिखिएगा, मैं इसे मैड लिख देता हूँ, मैड, ठीक है। मैड आप जानते हैं, खेत की मैड होती नहीं होती, अब खेत है आपका दसवीं के, तो उसमें भी जो खेत की मैड लगी होती है, तो आप ऐसे सोचिएगा ये आपका खेत है, ये आपका, ये आपका खेत है और ये इसकी मैड है। तो बताओ खेत की जो मैड है वो कैसी है, कैसी होती है बताओ, घुमावदार। कैसी होती है, घुमावदार, याद रहेगा। तो ये मींडरिंग का मतलब होता है घुमावदार, जो ऐसे हो, मतलब घुमावदार हो। तो याद ऐसे कर लीजिएगा कि जो मेंडरिंग है, मैड है खेत की, वो कैसी होती है, घुमावदार, रास्ते बड़े घुमावदार हैं, तो ये आसानी से आपको याद हो जाएगा। तो मेंडरिंग का मतलब घुमावदार होता है। वॉन्डरिंग सर्कुलर, उल्टा हो जाएगा meandering rivers flow at vastly different rates, उल्टा हो जाएगा डायरेक्ट एंड स्ट्रेट। आगे आपसे पूछा है डेरिसन, ओहो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। आपको ये नए नए वर्ड लग रहे होंगे, लेकिन जब आप सुनते होंगे Trick को तो आपको हल्का हल्का कुछ कुछ तो होता होगा। देखो डेरिसन, ऐसे समझो डेरी एक, एक आदमी है, उसका सन, यानी मैंने क्या लिखा, मैंने ये लिखा, ये लिख रहा है डेरी, डेरी का सन। अब डेरी का सन आप ऐसे याद करो, डेरी कोई व्यक्ति है, उसका बेटा है। अब डेरी का सन कैसा है बताओ। अब डेरी का जो सन है ना, उसका सभी लोग क्या है, उपहास उड़ाते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं, ठीक है, डिसडेन, स्कॉर्न, तो याद रखिएगा। अगर या फिर ऐसे समझो, डेरी सन ये लिख रहा है दो और रीज़न, दो रीज़न। अगर आपसे कोई पूछे कि बताओ आप जो है वो कल ड्यूटी पर क्यों नहीं आए, आपसे पूछे बार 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 दो रीज़न, दो रीज़न, दो रीज़न, अब आप उसका रीज़न नहीं दे पा रहे हो, तभी तो वो बोल रहे हैं दो रीज़न, तो आपका लोग मजाक उड़ाएंगे, हंसी उड़ाएंगे, तो उसका डिसडेन या स्कॉर्न होता है, उल्टा हो जाएगा लव एंड रेस्पेक्ट। आगे देखो रेलिस, रेलिस को आप कैसे याद करें, रेलिस का मतलब होता है आनंद लेना। क्या? रेलिस का मतलब आनंद लेना। ये बहुत सरल है, अभी तो आपको पता है इलेक्शन आने वाले हैं, ऐसे रैलिस है ना, रैली, तो ऐसा लग रहा है मानो रैली लिख रही हो। अब रैली के अंदर तो आपको पता है दुनिया खूब मजा ले रही है भाई साहब, जिसको वोट देना है उसको तो देंगे ही देंगे, लेकिन अब सभी पार्टियों की तरफ से जो कार्यकर्ता होते हैं कभी इधर कभी उधर। अरे आपने गांव के प्रधान के चुनाव में नहीं देखा, मतलब खाएंगे किसी की वोट किसी को देंगे। तो रैलिस मतलब रैलिस में एकदम ऐसा ही है रहो। रैलियों में क्या होता है, रैलिश, ऐश होता है, ऐश एकदम। अरे भैया जी पौआ चल रहा हो संजय, अरे मुर्गा और दे दनादन, अरे बाबूजी आप प्रधानी पे खड़े हो, बताओ क्या खिलाओ, कुछ तो खिलाओ तभी तो हम वोट देंगे। तो अरे साहब आज तो मुर्गा कटने दो कटऊ। तो <laughs> आप ये समझ सकते हैं रैलियों में क्या करते हैं लोग, ऐश करते हैं, तो आनंद हो जाएगा। क्या होता है इसका मतलब आनंद, love, fancy. He was relishing his moment of glory. उल्टा अपैथी, हेट। अब देखो ये लिख रहा है अक्यूट, अब ये लिख रहा है कट। कोई भी चीज़ कट कब कर सकती है, जब वो बहुत शार्प हो। क्या हो तो शार्प हो, जो बहुत ज़्यादा तीव्र हो, तभी तो अक्यूट आप याद कर लो, अक्यूट यानी कट, और कट काटेगी कौन, जो तीव्र हो। An acute sense of smell, मतलब आपने देखिए कुछ स्मेल ऐसी होती हैं जो बहुत ज़्यादा आपको परेशान कर देती हैं, तीखी बहुत ज़्यादा, तो इंटेंस, इंटेंसिटी, कीन, ठीक है, ये इसका सिनोनिम है, ठीक है। शार्प, ये भी इसका सिनोनिम है। उल्टा हो जाएगा स्टूपिड एंड ब्लंट, क्योंकि ब्लंट का उल्टा होता है शार्प, तो इसका मतलब इसका जो सिनोनिम होगा वो शार्प भी होगा। आगे देखिएगा, आगे जितनी चीज़ें मैं आपको बताते जा रहा हूँ उनको आप याद रखिएगा, ठीक है। एक है इसमें गैरिश, तो गैरिश अब कैसे याद करें, देखो अ-, अगर इसका मतलब है भड़कीला, क्या है भड़कीला, ऐसे समझो ये लिख रहा है गैरिश, ये लिख रहा है ग्रीस, कैसे पढ़ेंगे आप इसे, ये लिख रहा है ग्रीस, क्या लिख रहा है बताओ, ग्रीस लिख रहा है। अब ये बताओ अगर आप किसी के भी कपड़ों से अगर ग्रीस लग जाए बाई चांस, तो वो क्या भड़क जाएगा, भड़केगा नहीं भड़केगा? अरे यार तुमने बताओ मेरे कपड़ों से क्या है ग्रीस लगा दी, तो भड़क जाएगा नहीं भड़क जाएगा, भड़क जाए ना ग्रीस। ऐसे समझो कि, अ, रोहित नाम का या फिर ग्रीस, ग्रीस नाम का कोई व्यक्ति है, ग्रीस बहुत भड़कीले कपड़े पहनता है, ठीक है, तो याद हो जाएगा, तो ये हो जाएगा गैरिश क्लॉथ्स भी यूज़ मैंने दे रखा है, ठीक है, गॉडी शोई, इसका मतलब होता है। तो जो बहुत ज़्यादा ऐसा कलर जो बहुत ज़्यादा एकदम भड़कीला टाइप का हो, ठीक है, एकदम कचाकच लाल हो रहा है, कचाकच नीला हो रहा है, वो वाला चीज़ है। अब 24 है और 24 भी बहुत अच्छा है, ठीक है। ये लिख रहा है वेगरी, क्या वेगरी का मतलब होता है उतार चढ़ाव, क्या होता है वेगरी का मतलब होता है उतार चढ़ाव, ठीक। अब देखो अब ये आप देखो, ये लिख रहा है वेगरी, आप इसे समझो, ये लिख रहा है वे मतलब पब्लिक को संबोधित कर रहा है ये, क्या वे मतलब जो, जो सामने आपको दिख रही हैं लेडीज़, उनके बारे में बात कर रहा है। वे गिरी मतलब वो एक वे गिरने वाली हैं, वे गिरी, वे गिरी। अब वो गिरेंगी कब, जो रास्ता जो है आपका वो कैसा होगा, उतार चढ़ाव का, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा। तो आप लोग, अरे देखो देखो दूर से देखने वाला बोल रहा है तीसरा बंदा, वे गिरी मतलब वो गिरने वाली हैं, देखो क्योंकि रास्ता कैसा है, जब उ-, उ-, उतार चढ़ाव का होगा तो जाहिर है वो गिरेंगी। तो याद कर लीजिएगा, वेगिरी का मतलब उतार चढ़ाव, मतलब क्विर्क, अ, क्विर्क एक होता है, अ, इनकॉन्स्टेंसी। तो इन सारी चीज़ों को आप याद कर लीजिएगा। ये 24, अब मैं आपको रिवीजन करवा देता हूँ। मैंने आपको, क्योंकि आप बोलते हैं सर रिवीजन करवा दीजिएगा, मैंने आपको 24 जो है वोकैब आपको याद करवा दिया। अब देखता हूँ आपको कितना याद है। मैं ट्रिक से ही बताऊँगा, पुरानी videos को आप ज़रूर देखते रहा करें, तभी आप बेहतर कर पाएंगे। रेवरेंस मैंने बताया था रिवर, रिवर को हमारे देश में आदर सम्मान से उनका नाम लिया जाता है, मतलब एस्टीम करवाया था। कॉमेंसुरेट मैंने बताया था सूरत के जो कॉमन लोग होते हैं वो सभी को बराबर देखते हैं, क्या बराबर देखते हैं, मतलब हो जाएगा एक तरह से, अ, इक्विवेलेंट। एक है विदर, मैंने बताया था विदर मतलब वेदर, वेदर बहुत हॉट है और जब बहुत गर्म होगा वेदर तो जो मुरझाना स्टार्ट हो जाएगा, तो मतलब विल्ट, विल्ट का मतलब ही मैंने आपको बताया था, विल्ट माने मुरझाना, वेर भी होता है। एक है ओडियस, मैंने आपको इस तरह से बताया था ओडियस कि भैया एक ऑडी पर चल रहा है और एक, एक तो ऑडी, ऑडी पर चल रहा है, एक रिक्शा वाला, तो ऑडी वाला रिक्शा वाले को जब बगल में देख लेगा तो वो हेट करने लगेगा, अरे यार हमारे तो ऑडी गाड़ी और बताओ कौन एक खड़ा है, तो ये हेटफुल होता है। एक है एस्क्रिप्शन, इसे आप याद कैसे करेंगे, सारी चीज़ों को याद कराऊंगा। एस्क्रिप्शन मतलब बोलो डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन जो जितना अच्छा लिखेगा उसको क्या क्रेडिट दिया जाएगा कि भाई आपने बहुत अच्छा लिखा है, तो क्रेडिट। ऑनस्लॉट का मतलब बता दिया था, आक्रमण होता है किसी के ऊपर, ऑनस्लॉट कर देना, आक्रमण कर देना। एक है इसमें स्क्रू प्लस, मैंने बताया था स्क्रू मतलब स्कोर और प्लस हो गया, जब किसी का भी स्कोर प्लस हो जाता है एग्जाम में तो जाहिर है वो कैसा होगा, होशियार होगा, कैसा होगा, प्राइसाइज, प्रिसाइज होगा, हीडफुल होगा। तो ये मैंने करवाया था। एक है पेरिलस बताया था, पैरालिसिस बीमारी हो गई, ये कैसी होती है बताओ, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, मतलब डेंजरस होती है। When, when मतलब घमंडी है ना, घमंड, घमंड भर रहा धुआंधार, हाँ गाड़ी जावेगी नहीं तो जावेगी नहीं, एरोगेंट, ठीक है। एक है मीन ड्रिंक, मैंने बताया मैड, मैड कैसी होती है बताओ, घुमावदार होती है। रैलिश, रैली में लोग ऐश करते हैं, मतलब मौज ले रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, लव या फैंसी, ठीक है। एक है गैरिश, और ये बताया था ग्रीस अगर लग जाती है किसी के कपड़ों पर तो वो बहुत ज़्यादा एकदम भड़कीला हो जाएगा, गुस्सा आ जाएगा उसे, ठीक है। तो चीज़ों को दो तीन बार अगर चीज़ों को आप याद करेंगे तो याद हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। तो इसे गॉडी बोल सकते हैं, शोई बोल सकते हैं। साला सिटी मैंने कल आपको याद करा था, साला सिटी, सिटी में अगर किसी ने साला बोल दिया ना तो लोग उसको एक तरह से बहुत गलत तरीके से देखते हैं।
ये मैंने कल आपको करवाया था सालासिटी वाला। तो दो दो तीन तीन चीज़ें ना बार बार एक साथ आ जाएं आपके सामने तो उनको बार बार रिकेप करने से ही वो सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। आप अगर ये सोचने लगे कि घर बैठे आराम से बिना मेहनत किए हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो सालासिटी हो जाएगा लस्ट, लस्टफुल होता है जो एक तरह से क्या बोलते हैं अश्लीलता। एक है कंजरर, तो कंजरर मैंने बताया था, कंजरर मतलब हो जाएगा एक तरह से कमज़ोर। कमज़ोर लोग क्या बन जाते हैं, मजिशियन या विजार्ड बन जाते हैं। अबर्ट, ये मैंने कल आपको बताया था, इसका Trick मुझे याद नहीं था लेकिन मुझे इसका सिनोनिम याद है, अबर्ट होता है। एक है अलाइट, लाइट, और उसमें भी ए लग रहा है मतलब बहुत ज़्यादा लाइट। कियोस्क मतलब होता है बूथ, बूथ बताया था नहीं बताया था, अरे खोखा। एक है फरवेंट, मतलब आपका जो वेंट मतलब पेंट, आपका जो पेंट है एकदम फर्र ही फर्र कर रहा है, इस तरह से मैंने कुछ आपको आ, जो है Trick करके बताया था, ठीक है। इसका मतलब होता है एक तरह से जेलस, जेलस का मतलब जोशीला। एक है स्ट्रिंजेंट, मैंने बताया था एक तो स्त्री है ऊपर से और वो एजेंट और है, तो ऐसा कोई एजेंट जो स्त्री हो तो वो कैसा होगा, बहुत ज़्यादा रिजिड होगा, ठीक है, टाइट होगा, लॉ कानून के हिसाब से बहुत ज़्यादा कठिन होगा। एम्प्लाई ये मैंने आपको बताया था, I am play यानी आप इंडिकेट कर रहे हैं, शो कर रहे हैं, ठीक है। बोनाफाइड, जो बोना है वो तो बोना ही रहेगा, जो बोना है वो तो बोना ही रहेगा, तो इसमें कोई भी अलग बात नहीं है। तो चीज़ें आपको धीरे धीरे याद हो जाएंगी, दो दो तीन तीन बार जब पढ़ेंगे तो याद हो जाएंगे वो। तो बोनाफाइड का मतलब एक तरह से जो एक्चुअल हो, जेन्युइन हो। एक है डेयरी सन, मतलब मैंने बताया डेयरी का जो सन है, और डेयरी के सन के बारे में क्या बताया था कि मतलब डेयरी का जो सन है लोग उसका मजाक उड़ाते हैं, ठीक है, अरे यार वो डेनी को डेनी का सन आ गया, ओ भैया डेनी आएगा, तो इस तरह से। अक्यूट, अब जो कट करेगा कौन, जो बहुत ज़्यादा शार्प होगा, तो इसका मतलब मैंने शार्प भी आपको बताया था, इंटेंस, कीन, ठीक है। ट्वेंटी फोर और बचा होगा, ठीक है। वेगरी मैंने बताया था, वेगरी ये पहाड़ है ऊपर नीचे, अब इन पर कोई चढ़, कोई भी वेगरी मतलब कोई भी गिरेगा कब बताइए आप, कोई भी गिरेगा कब, जब रास्ता उतार चढ़ाव का हो, तो इनकंसिस्टेंसी ये इसका सिनोनिम होता है। चलेगा दोस्तों, मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया। आप अपना सुझाव देकर के आप मुझे बताएं कि आप और किसी किसी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाह रहे हैं, और आपको ये जो vocabulary की Trick based जो सीरीज चल रही है ये आपको कैसी लग रही है। Thank you.